Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank nifty analysis for tenth June. FIIs ने क्या प्लानिंग की है एंड हमें उसको किस वे में एग्जीक्यूट करना है। तो first of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। देखो, एक तो डिस्कस करेंगे हम कि यार बिग प्लेयर का डेटा किस वे में है और ये भी डिस्कस करेंगे कि यार नेक्स्ट वीक क्या अप्रोच रखनी है, ठीक है। तो अगर नेक्स्ट वीक अप्रोच की बात करूँ तो इलेक्शन का रिजल्ट आया है एंड रिजल्ट के बाद मार्केट गिरा था, वापस बाउंस किया है। तो क्या ये बाउंस सस्टेन करेगा या फिर मार्केट में करेक्शन पेंडिंग है, ठीक है। तो चांसेस हायर साइड हैं कि करेक्शन हो। क्यों? क्योंकि, अ, जो रिजल्ट एक्सपेक्टेड था एग्जैक्टली वो रिजल्ट नहीं आया। अगर मान लो, अ, रिजल्ट इस वे में आता कि बीजेपी मेजोरिटी ले लेती, ठीक है, 280 सीट भी अगर उनकी होती तो फिर कोई दिक्कत नहीं थी मार्केट को। बट अब जो पॉलिसीज़ बनेंगी, क्योंकि मार्केट रेट पॉलिसीज़ पे करता है और सेंटीमेंट पे करता है, तो सेंटीमेंट तो अभी जो चल रहे हैं इलेक्शन की वजह से वो अलग हैं, बट, अ, जो पॉलिसीज़ हैं उन पे इम्पेक्ट पड़ेगा क्योंकि बीजेपी के पास 240 सीट्स हैं, है ना। तो थोड़ा सा ये हो सकता है कि हाँ, अ, कुछ दिन आप लोगों को बुलिश करके मार्केट में एक बड़ा करेक्शन देखने को मिले। अब ये कब होगा, 2-4 दिन बाद होगा या पूरे वीक में कब मौका मिलेगा या कब, अ, बड़ा प्लेयर कर सकता है, तो उसके लिए आपको लेवल्स याद रखने रहेंगे कि यार इसके नीचे जाएगा मतलब करेक्शन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो वो लेवल भी डिस्कस करेंगे चार्ट में, बट पहले हम डिस्कस कर लेते हैं अब F I S data. F I S data की बात करूँ तो एफ आई एस ने 4300 करोड़ की बाइंग की है कैश मार्केट में। कैश मार्केट में कंटिन्यूसली सेलिंग कर रहे हैं, बट हाँ लास्ट डे इन्होंने बाइंग की है एंड बाइंग की है वो भी अच्छा खासा अमाउंट में की है। अब ये कंटिन्यूसली यानी 2-3 दिन अगर बाइंग करते हैं तो मार्केट में फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर करेक्शन नहीं आएगा। बट हाँ अगर इनकी कल सेलिंग मिलती है या परसों सेलिंग स्टार्ट वापस करते हैं तो फिर मार्केट में आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। यहाँ डी, डी I S की बात करूँ तो डी I S ने छोटी सी क्वांटिटी सेल की है क्योंकि ये, अ, लॉन्ग टर्म में यानी आपने देखा और रिजल्ट के बाद काफ़ी अच्छी बाइंग की थी। तो यहाँ पर डेटा अगर मैं देखूँ तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव है अगर एफ I S buying करता है तो, बट ये एफ I S की बाइंग 2-3 दिन होनी चाहिए, है ना, कंटिन्यूसली करनी चाहिए। और अगर, अ, नहीं भी हो तो कम से कम सेलिंग नहीं हो, है ना, सेलिंग ज़्यादा नहीं हो तो भी ये पॉजिटिव डेटा रहेगा for a week. Index future की बात करूँ तो यहाँ पर भी इनकी शॉर्ट टर्म में बाइंग है, मतलब, अ, काफ़ी बड़ी बाइंग है, पाँच हज़ार पाँच सौ छः सौ करोड़ की, तो 5600 करोड़ की यहाँ पे भी बाइंग है और ये मार्केट के लिए पॉजिटिव है। बट अगर 80% क्या है कि हाँ यार मार्केट साइड में ओपन होता है तो ऊपर जाएगा, बट अगर ऊपर जाने के बाद ये प्रॉफिट बुक करते हैं या ग्लोबली कुछ क्लूज मिलते हैं, प्रॉफिट बुक करते हैं, तो इतनी बड़ी क्वांटिटीज़ के लिए जब प्रॉफिट बुक करते हैं तो मार्केट में काफ़ी पैनिक सिचुएशन आपको देखने को मिल सकती है। साथ में स्टॉक फ्यूचर में भी बाइंग की है तो 80% दोनों चीज़ें पॉजिटिव हैं ये मार्केट के लिए। बट हमें ये भी याद रखना है कि अगर इसमें प्रॉफिट बुकिंग आएगी, यानी जो इन्होंने बाइंग की और इनको प्रॉफिट हुआ, इन्होंने बुक किया, तो फिर आपको एक सेल ऑफ देखने को मिल सकता है।
तो 80% नो डाउट, अ, डेटा बुलिश है, बट हाँ 20% आपको वो चीज़ का ध्यान रखना जो मैं बार बार मेंशन कर रहा हूँ, क्योंकि मार्केट आप लोगों को बुलिश बना के ही बियरिश होगा, ठीक है। इंडेक्स, अ, ऑप्शन की बात करूँ, यहाँ पर भी बाइंग है, so that is a, good sign कि हाँ एक और हमें बड़ा मूवमेंट मिल सकता है, आइदर इन, अ, अपवर्ड डायरेक्शन और डाउनवर्ड डायरेक्शन। बट, अ, मेजरली क्या है निफ्टी में अगर मैं देखूँ तो 1200 करोड़ की यहाँ पर बाइंग कर रखी है इन्होंने, यानी निफ्टी में भी एक आपको, अ, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ दिख सकती है। ये थोड़ा सा नेगेटिव डेटा है। क्यों नेगेटिव डेटा है? क्यों? क्योंकि बाइंग कर रखी है वो भी 2 दिन के लिए, एंड यहाँ पर अगर करेक्शन आता है, क्योंकि पुट की, अ, प्रीमियम कम है, है ना, कॉल की प्रीमियम काफ़ी ज़्यादा है, तो कॉल डायरेक्शन में अगर इनको ले जाना है तो काफ़ी बड़े मूवमेंट कराने पड़ते हैं, है ना, बट पुट डायरेक्शन में लेके जाना है तो छोटे मूवमेंट में भी इनका काम चल जाएगा। अब, अ, बैंक निफ्टी यहाँ सेलिंग है तो हो सकता है बैंक निफ्टी साइडवे रहे और आईटी और ऑटो सेक्टर्स की वजह से ये मूवमेंट हमें देखने को मिले। मिड कैप निफ्टी ये भी काफ़ी अच्छी, अ, पोजीशन पे है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 2600 करोड़ की बाइंग कर रखी है एंड, अ, मंडे में इसकी एक्सपायरी, तो मिड कैप निफ्टी में भी आपको एक चांसेस मिलेंगे। बट ट्राई करना कि यार हम नेक्स्ट एक्सपायरी को, अ, डील करें, यानी उसमें ट्रेड करें as compare to current expiry. और अगर आप करंट एक्सपायरी में कर रहे हैं तो फिर अपने कैपिटल का 3 टू 4% ही डिप्लॉय करना, सो दैट आपको डर नहीं लगे। एंड डर नहीं लगेगा, कॉन्फिडेंस रहेगा, तो आप थोड़ी देर रुक सकते हैं। हो सकता है कि यार थोड़े देर बाद मूवमेंट हो तो आपको वो डिके का डर नहीं लगेगा। विक्स की बात करूँ, विक्स वंस अगेन थोड़ा सा रुका है, थमा है, एंड अगर यहाँ से बढ़ना स्टार्ट करता है तो फिर प्रॉफिट बुकिंग दिखेगी, और यहाँ से अगर साइडवे करके धीरे धीरे ऊपर जाता है तो फिर विक्स कम होता दिखेगा। तो विक्स अगर क्रैश कर रहा है दैट मीन कि मार्केट में डर का माहौल कम हो रहा है, यानी क्रैश वाली सिचुएशन के चांसेस कम होते जाएंगे। बट अगर विक्स बढ़ता है यहाँ से तो मार्केट में एक बड़ा करेक्शन आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। निफ्टी 2.1% और बैंक, अ, सेंसेक्स 2.2%। क्यों ये मूवमेंट था? तो ये मूवमेंट हमारा आईटी सेक्टर्स की वजह से था, है ना। बट ग्लोबली सिचुएशन चेंज हुई है। अ, लास्ट, अ, फ्राइडे में जो नाइट में, अ, ग्लोबल मार्केट ने मूवमेंट दिया, ऊपर जाके लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आई है, ठीक है। तो क्या वो स्टार्टिंग है प्रॉफिट बुकिंग की, इस चीज़ पे भी आपको थोड़ा ध्यान रखना है। सो, अगर डेटा ओवरऑल देखूं तो नो डाउट, अ, डेटा बुलिश है, बट एक, अ, ऊपर मूवमेंट होने के बाद करेक्शंस आने के भी चांसेस हैं। क्यों हैं चांसेस? डेटा नहीं बोल रहा ये चांसेस, बट ये चांसेस बोले जा रहे हैं बिकॉज ऑफ इलेक्शन रिजल्ट, और अब जो सारी पॉजिटिव चीज़ें थी वो हो चुकी हैं, ठीक है। बट अब, अ, अगर इन्होंने जिसने भी बाय किया, अभी 10% नीचे से जो बाय करके आए, अगर वो प्रॉफिट बुक करने पर आएंगे तो मार्केट में एक करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। इस चीज़ का ध्यान रखना, ये कब स्टार्ट होगा आई डोंट नो, बट हाँ स्टार्ट हो सकता है इसी वीक में, ठीक है। वेंसडे की बात करूँ तो वेंसडे में, आ, सीपीआई का डेटा आएगा तो हो सकता है थर्सडे से स्टार्ट हो, तो डिपेंड करता है ना, तो थोड़ा इवेंट वाइज भी आपको थोड़ी चीज़ें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं चार्ट की, चार्ट में क्या स्ट्रक्चर बन रहा है, चार्ट में डबल टॉप फॉर्मेशन हो चुका है, यानी ऑलमोस्ट वही है मार्केट जहाँ पहले इसने हाई लगाया था। तो अब क्या यहाँ डबल टॉप फॉर्मेशन करा के नीचे लाएँगे, तो उससे पहले भी ये कोशिश ये करेंगे कि थोड़ा ऊपर लेके जाएँ एंड फिर नीचे लेके आएँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर ऊपर ब्रेकआउट देंगे तो सब और ज़्यादा बुलिश हो जाएँगे, एंड जब बुलिश सब हो जाएँगे तब इनके लिए ईजी रहता है कि मार्केट में से निकलना, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना। तो अगर हमें 325 के ऊपर मार्केट दिखता है तो हम बुलिश ही रहेंगे, यहाँ बियरिश नहीं होंगे। बट अगर 240 के नीचे मार्केट दिखता है, 230 के नीचे, तो हम थोड़ा सा बियरिश होना स्टार्ट कर देंगे। इन लेवल्स को बिल्कुल याद रखना है हम लोगों को। तो अगर 325 के ऊपर दिखता है तो फिर हम 416 एंड 500 तक के लिए प्लान करेंगे, 23,000। और अगर 240 के नीचे जाता है तो फिर 150 एंड 23,000 तक के लिए हम प्लान कर सकते हैं। देखो चार्ट में क्या है, चार्ट में अभी चांसेस ये वाले ज़्यादा रहेंगे, बट इससे पहले भी आपको फंसाने के लिए ऊपर ब्रेकआउट दे सकते हैं, ठीक है। अब ये चांसेस क्यों रहेंगे, क्योंकि जब तक डबल टॉप के ऊपर यानी एक दो दिन सर्वाइव नहीं करता ना, मैं भरोसा नहीं करूँगा, ठीक है। इसके ऊपर अगर सर्वाइव करता है तो फिर हम भरोसा करेंगे कि हाँ यार अभी कोई दिक्कत नहीं है, बट उस टाइम भी मेरा S L, twenty three thousand two forty, two thirty के अराउंड रहेगा। So that's about Nifty. Bank Nifty की बात कर लेते हैं। Bank-nifty में क्या चल रहा है, तो Bank-nifty ने अभी कंप्लीट रिकवरी नहीं की है ना, यानी ये अभी double top kind of structure नहीं बनाया। 51,200 के अराउंड तक गया था पहले, तो अभी इसके पास, अ, चांसेस हैं कि ऊपर की साइड जाए। बट हाँ, कल के लिए अगर मंडे की बात करूँ तो forty nine thousand nine thirty, nine fifty का लेवल अगर ब्रेक करता है तो हम प्लान करेंगे किसके लिए, 50,350 एंड देन 50,900 तक के लिए, ठीक है। अगर ये ब्रेक करता है, ऊपर जाता है तो नीचे आता है तो जैसे ही ये 660 का लेवल ब्रेक करता है तो फिर इसमें एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी। शार्प प्रॉफिट बुकिंग होगी कहाँ तक, 49,050 तक, एंड सेकंड होगी 48,670 तक। तो दो प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिल सकती है। पहली ये वाली, ये भी अच्छी खासी होगी, यानी, अ, 700 के अराउंड है, 600 के अराउंड, तो 600 की प्रॉफिट बुकिंग अच्छी खासी होगी और ये भी शार्प होगी, है ना। नीचे आएगा तो फिर शार्पली बहुत जल्दी यहाँ पर आने की कोशिश करेगा। जैसे यहाँ से आया तो दो कैंडल, 15 मिनट की दो कैंडल में या 1 आवर की दो कैंडल हैं, दो कैंडल में ये पहुँच गया, यानी 2 आवर्स में इसने 600, अ, पॉइंट का लॉस कर लिया। तो इसमें मैं आपको प्लान करना है, इसके ऊपर हम बेयरिश नहीं होंगे और इसके नीचे हम बुलिश नहीं होंगे, ठीक है। तो प्लान इसके हिसाब से करेंगे। अ, एक बार हम Option chain और देख लेते हैं। Option Chain में क्या है, देखो 290 यानी 300 के ऑलमोस्ट क्लोज हुआ है। यहाँ पर थोड़ा बियरिश डेटा बिल्डअप है। क्या वो है, क्योंकि देखो 23,000 पर अगर मैं देखूँ तो 37 लाख के कॉल राइटर बैठे हुए हैं, मतलब यहाँ पर भी सपोर्ट बिल्ड कर रखा है। अब दो चांसेस हैं, या तो अगर इसके ऊपर सर्वाइव करने लग जाएगा, नहीं तोड़ रहा, नीचे नहीं जा रहा, तो फिर क्या होगा कि इनको निकलना पड़ेगा, एक, एक अपसाइड मूवमेंट देखने को मिलेगा। बट ये बैठा है तो कुछ रीज़न होते हैं बैठने के, ठीक है। क्यों बैठा है बड़ा प्लेयर? क्योंकि उसको लग रहा है कि यहाँ से एक करेक्शन आएगा और 23,000 तक एटलीस्ट ये करेक्शन चलेगा, ठीक है, तो इसलिए ये बैठा है। अब अगर ऊपर सर्वाइव करता है, नहीं जाता नीचे, तो इन्हें एग्जिट करना पड़ेगा और फिर हमें एक अपसाइड बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, जो कि डेटा में भी बिल्ड हुआ है, है ना। अगर ऊपर की बात करें तो अभी, अ, रिसेंट जो सपोर्ट है दैट इज़ 23,200, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, ये टूटता है तो फिर आपको 23,000 तक की जर्नी ईजीली यानी वन, अ, हिट में मिल जाएगी, एक घंटे में आपको 23,000 मिल जाएगी। बट अगर सर्वाइव करता है तो फिर 23,500 तक की जर्नी, क्योंकि इसके बाद जो सपोर्ट, इसके बाद जो, अ, रेजिस्टेंस है वो 23,500 में, तो अगर सर्वाइव करता है तो फिर आपको 200 ऊपर, और अगर नहीं कर पाता सर्वाइव, नीचे जाना स्टार्ट करता है तो 300 नीचे तक का मूवमेंट ईजीली देखने को मिलेगा। राइटर्स अभी बैठे हुए हैं, कॉल राइटर्स भी, पुट राइटर्स भी, but as compare to put writers आपके कॉल राइटर्स स्ट्रॉन्ग हैं, ठीक है। क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि 300 पे भी देखेंगे तो 12 लाख के अराउंड यहाँ पर राइटिंग हुई है, यहाँ पर टोटल 12 लाख है, ठीक है। तो, अ, इस ये चीज़ें हैं, इंपॉर्टेंट हैं। तो किस वे में मार्केट मूवमेंट करता है वो डिपेंड करता है। 23,200 पे भी देखूँ, 290 पे टी पे मार्केट है, बट यहाँ 24 लाख बैठे हुए हैं और यहाँ 25 लाख, यानी 100 पॉइंट नीचे भी कॉल राइटर और पुट राइटर इक्वली बैठे हुए हैं, ठीक है। जबकि 100 पॉइंट नीचे तो इनको डर लगना चाहिए, इनको निकलना चाहिए, बट नहीं निकल रहे, मतलब एक करेक्शन के चांसेस हायर साइड हैं, अ, with respect to option chain. तो अगर डिप होता है तो यहाँ पर हमारी कॉल अपॉर्चुनिटी होगी, इससे नीचे जा सकता है, अ, 22,900, बट वहाँ से अगर बाउंस आता है तो फिर आपको एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है। ऊपर की बात करें तो ये that is our put opportunity, अगर 500 जाता है तो यहाँ पर पुट के चांसेस मिलेंगे, ठीक है। 550 तक जा सकता है, फिर हो सकता है कि एक प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिले। तो दो लेवल हैं जिनका ध्यान रखना है। 22 और 3200 एंड 300 के बीच में अगर सर्वाइव करता है, यहीं फंसा रहता है, तो फिर कोई मतलब नहीं है ट्रेड करने का, ठीक है। सो तीनों चीज़ें याद रखना है, इनके बीच में मतलब नहीं है, इसके नीचे बियरिश है, इसके नीचे बुलिश है। यहाँ आपका, अ, 23,500 पे आपका, अ, शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, 23,000 पे लॉन्ग अपॉर्चुनिटी मिलेगी, यानी कॉल के चांसेस रहेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं, so that is our bank Nifty. Bank Nifty क्या करा है, Bank-nifty कम बियरिश है as compare to, uh, निफ्टी। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर ये एग्जिट कर रहे हैं, मतलब अगर ये सर्वाइव करा देते हैं बैंक निफ्टी को तो बैंक निफ्टी में ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा है, है ना। अब यानी अगर मैं बुलिश ट्रेड कर रहा हूँ तो मैं निफ्ट बैंक निफ्टी में करूँगा और बेरिश ट्रेड करूँगा तो मैं निफ्टी एंड मिड कैप में करूँगा, ठीक है। मिड कैप में भी सेम सिचुएशन है जैसे निफ्टी में है, डबल टॉप लग चुका है ऑलमोस्ट एंड थोड़ा बहुत ऊपर जाके करेक्शंस आ सकते हैं। तो दोनों चांसेस दोनों साइड आपको देख के चलना पड़ेगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि यार नेक्स्ट, अ, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, तो 50,000 पे आपका यहाँ रेजिस्टेंस है, ये टूटेगा तो 51,000 तक का, अ, हमारा चैनल ओपन हो जाएगा, ठीक है। पहला, अ, जो हर्डल रहेगा वो फिफ्टी था, अ, fifty thousand three hundred to four hundred है, थ्री फिफ्टी टू फोर हंड्रेड के बीच में रहेगा। एंड अगर वो भी निकाल लेते हैं सक्सेसफुली तो फिर हमें 51,000 तक का मूवमेंट या 50,900 तक का मूवमेंट ईजिली देखने को मिलेगा, जो हमने चार्ट में भी देखा है ना। अब नीचे का क्या चांसेस हैं, तो अगर ये नहीं टूटता, ये नहीं टूटता, इसके ऊपर सर्वाइव नहीं करता, तो फिर यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक दिखेगी हमें, 49,500। यहाँ पर राइटर्स बैठा हुआ है, बस इससे पहले कोई राइटर्स नहीं। यानी अगर बैंक निफ्टी की बात करो तो हर 500 पॉइंट के बाद ही आपको राइटर्स दिख रहे हैं, तो 500 के मूवमेंट ईजीली हो सकते हैं इसमें ना। तो अगर यहाँ से अगर टूटता है तो 500 तक जाएगा, फिर 500 अगर तोड़ देता है और सर्वाइव करता है नीचे तो फिर आपको 49,000, ठीक है। इस वे में मार्केट में मूवमेंट पॉसिबली हो सकते हैं। और अगर ऊपर जाता है तो प-, याद रखना 300 टू 400 एक हर्डल है, बट वो टूटा तो 51,000 या 50,900 तक का मूवमेंट तो ईजीली देखने को मिलेगा। सो, आई होप यहाँ चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.